वो दौर बेहद मुश्किल था राम आंदोलन का, जब आपने ये नारा दिया कि ram mandir मेरा जन्म सिद्ध, कर्म सिद्ध और धर्म सिद्ध अधिकार है।
और धर्म से धर्म ऐसा है, वो दौर वास्तव में बहुत कठिन था, क्योंकि चारों ओर कांग्रेस का शासन था, दमनकारी तंत्र था, दमन हो रहा था। उस समय राम कहने में भी लोग डर रहे थे, तो क्या कहा जाए। पर उस दौर को भी हमने देखा और उस, उन चुनौतियों को भी स्वीकारा, अंत में विजय हमारी हुई।
बिल्कुल, और तमाम राम भक्तों की ये विजय है, हमारे पुरखों के संघर्ष का, संतों के संघर्ष का ये फल है। लेकिन उस दौर में जब संतों को भी नहीं बख्शा जाता था,
क्या कहा जाए पिनास जी, इकतीस, इकतीस अक्टूबर और दो नवंबर उन्नीस सौ नब्बे का दिन भूलता ही नहीं हमको, जब निहत्थे राम भक्तों पर गोली चलाकर सरजू मां को खून से लाल कर दिया गया था, कोठारी वंश का सर्वनाश कर दिया गया, हजारों लोगों ने अपने प्राण गंवाए। कहा जाता है सोलह लोग मारे गए थे और सोलह नहीं बल्कि सोलह सौ लोग मारे गए थे। वो दिन तो सामान्य नहीं था, परंतु उस अपमान का बदला भगवान ने लिया और छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को हम लोगों ने वह कलंकित ढांचा सर्वदा के लिए सरजू मां में ढा के फेंक दिया और रामलला जी अपने स्थान पर विराजमान हुए।
गुरुदेव, बहुत सारे लोग ये आज भी सवाल उठाते हैं, उस वक्त भी उठा था, और उसमें आपकी जो, आप जब वादी बनकर जब जो आप, आप कोर्ट में पहुंचे थे और जो आपने तमाम तर्क दिए थे, उन्होंने बहुत बड़ा रोल निभाया था इस बात को साबित करने में कि रामलला इसी भूमि पर, अयोध्या में इसी जगह पर जो हैं वहां जन्मे थे।
जी जी जी।
और मैंने सुना है, मैं आ, गलत हूं तो मुझे दुरुस्त कीजिएगा, छोटी समझकर, कि जब आप वहां पर अपनी गवाही देने पहुंचते थे तो कोर्ट रूम खचाखच भर जाता था, आसपास के वकील भी जो हैं वो वहां पर आते थे।
नहीं, नहीं, निश्चित तीन तीन सारे लोग अपना काम धाम छोड़ देते थे, वकील अपनी बहस छोड़ देते थे और लगभग पाँच सौ लोग मेरे उस वक्तव्य को सुनते थे, मेरे साक्ष्य को सुनते थे, विपक्षी प्रश्न करते थे, मैं उत्तर देता था, सब लोग सुनते थे, अद्भुत आनंद आता था। ग्यारह जुलाई दो हज़ार तीन से उन्नीस जुलाई दो हज़ार तीन तक का मेरे जीवन का स्वर्णिम समय था, क्योंकि वही मेरी प्रतिभा की निकष थी, वही मेरी प्रतिभा के प्रदर्शन का फल था और वही मेरी प्रतिभा के भगवान राम के कार्य में विनियोग का स्वर्णिम अवसर भी था।
जो हमारी युवा पीढ़ी है, जो आज के लोग हैं, अगर उन्हें थोड़ा बता सकें उस वक्त अदालत में किस तरह से आपसे सवाल पूछे जाते थे, आपने क्या कुछ जवाब दिए, कौन से तर्क दिए, अगर कुछ एक दो अगर चौपाइयाँ जिनका उल्लेख किया।
नहीं, चौपाई नहीं,
हाँ।
तर्क तो मैंने बहुत दिए थे।
जी जी जी।
तर्क तो मैंने 441 दिए थे।
441।
उनमें से जब उत्खनन कराया गया, खुदाई कराई गई, तो चार सौ सैंतीस पक्ष पक्ष मेरे, तर्क मेरे पक्ष में थे। चार तर्क कुछ धूमिल थे तो वो, वो भी हमारे पक्ष में आए, परंतु उनमें से जो मुख्य पक्ष मैंने दिए थे, मैंने कहा था कि राम जन्मभूमि इसे यही मानी जाएगी कि ज्योतिष के आधार पर यहाँ पाँच ग्रहों की दृष्टि आज भी पड़ती है। मेष के सूर्य की, मकर के मंगल की, तुला के शनि की और कर्क के बृहस्पति की और मीन के शुक्र की। ये तो वाल्मीकि कहते हैं, तत ततो ततो यज्ञ समाप्ति तो ऋतु नाम षट समत जो ततस्तु द्वादश मासे सोच संस्थे सुपंच सुग्रहे सुकर्कटे लगने वाक्पता बिंदुना सह। और राम जन्मभूमि की ठीक उत्तर दिशा में सरयू जी बहती हैं, जो जन्मभूमि के मंदिर से 300 धनुष दूरी पर बहती हैं। आज भी नाप के देखा गया तो उतनी ही दूरी पर सरयू जी आज भी वहां बह रही हैं। एक धनुष चार हाथ का होता है हमारे यहाँ, पहले धनुष का नाप माना माना, माना जाता था। आज भी वही वही स्थिति है सरजू की। मैंने उनको बताया था कि वेद में भी इसका प्रमाण है। अथर्ववेद तो स्पष्ट कहता है, अष्टाचक्रा नवद्वारा देवानाम पूर्ण अयोध्या तस्याम हिरण्मय कोश स्वर्गो ज्योतिषामृत। आठ चक्रों वाली, नौ द्वारों वाली वह देवताओं की पूरी अयोध्या है, जिसमें मंडपाकार एक स्वर्ण का भवन है। उस भवन में स्वर्ग से ज्योतिष पुंज ही बालक रूप में श्री राम रूप में प्रकट हुआ। ये अथर्ववेद के दसम कांड के इकतीसवें अनुवाक के द्वितीय मंत्र में स्पष्ट प्रमाण है।